तो दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि इंडियन एयरफोर्स के MTA मतलब एक मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट का टेंडर है, जिसके अंतर्गत बताया जा रहा है कि इंडियन एयरफोर्स के द्वारा करीबन 60 से लेकर 80 की संख्या में ऐसे एयरक्राफ्टों को परचेस किया जाएगा जिसका पेलोड क्षमता करीबन 18 से लेकर 30 टन के दरमियान हो सकता है। और दोस्तों, ये ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट के टेंडर जारी करने के बाद एक तरीके से आप कह सकते हैं कि Airbus के लिए चिंता और बढ़ गया, क्योंकि इस टेंडर में Airbus कंपनी भारत के सामने ऑफर के रूप में अपना कोई भी एयरक्राफ्ट रख नहीं पा रहा है, क्योंकि Airbus के C two nine five aircraft जो कि इंडियन एयरफोर्स के लिए भारत में ही बनाया जा रहा है, उन एयरक्राफ्टों के पेलोड क्षमता मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट के टेंडर के रिक्वायरमेंट से कम है। तो वहीं पे Airbus A400M जैसे एयरक्राफ्टों के जो पेलोड क्षमता है ये MTA टेंडर के रिक्वायरमेंट से काफी अधिक है। मतलब फिलहाल इंडियन एयरफोर्स के टेंडर की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए Airbus के पास ऐसा कोई भी एयरक्राफ्ट नहीं है जिसका ऑफर इंडियन एयरफोर्स के सामने रखा जा सके। और दोस्तों, ये Airbus के लिए चिंता का विषय इसलिए है क्योंकि ऑलरेडी एक एयरक्राफ्ट के टेंडर को जीतने के बाद भारत में एयरक्राफ्टों को जहां पे मैन्युफैक्चर किया जा रहा है तो वहीं पे दूसरे एक बहुत बड़ा टेंडर Airbus के हाथ से निकल रहा है। पर दोस्तों, इस दरमियान Airbus कंपनी से एक ऐसा खबर खुल के आगे आया है जो कि कई सारे आलोचकों के मन में ये सवाल पैदा कर रहा है कि क्या इसके बाद Airbus इंडियन एयरफोर्स के इस टेंडर में पार्टिसिपेट कर पाएगा। और दोस्तों, ये खबर एक नए एयरक्राफ्ट के डेवलपमेंट को लेके है। रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि Airbus कंपनी के द्वारा यूरोपियन यूनियन के अलग अलग देशों के मिड साइज एयरलिफ्ट की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए जो future air system for European tactical transport project है उसको हेड किया जाएगा। मतलब Airbus कंपनी के द्वारा यूरोप की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए एक फ्यूचरिस्टिक मीडियम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट का डेवलपमेंट किया जाएगा। और दोस्तों, ये जो प्रोग्राम है इसका अनाउंसमेंट कुछ ही दिन पहले मतलब 26 जून के दिन किया गया। रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि ये जो एयरक्राफ्ट का प्रोजेक्ट है ये असल में यूरोपियन डिफेंस फंड से फंडेड होगा और इसके फिजिबिलिटी स्टडीज के लिए करीब करीब 30.06 मिलियन यूरो या फिर कहते हो 32.89 मिलियन डॉलर खर्चा किया जाना है और ये फिजिबिलिटी स्टडीज आने वाले 18 महीना तक चलेगा। और दोस्तों, ये जो एयरक्राफ्ट के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है इसमें करीबन 11 यूरोपियन देश एक साथ काम करेगा और ये एयरक्राफ्ट प्रोजेक्ट इन देशों के फ्यूचर के आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए है। और रिपोर्ट में बताया जा रहा है कि ये जो एयरक्राफ्ट के डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है ये असल में इसी दशक के अंदर समाप्त करके एयरक्राफ्टों को इसी दशक में यूरोप के देशों के बेड़े में शामिल करने के इरादे के तहत आगे बढ़ाया जा रहा है। दोस्तों, यहाँ पे जिन 11 देशों का जिक्र किया गया है एग्जैक्टली उनमें कौन कौन सा देश शामिल है इसका तो बात नहीं कहा गया है, लेकिन बताया जा रहा है कि एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट में Airbus के अलावा Austria, Belgium, Finland, Greece, Italy, Romania और स्वीडन जैसे देशों के कंपनी भी काम करेगा। अब दोस्तों, एयरक्राफ्टों को लेकर ज्यादा जानकारी तो पब्लिक नहीं किया गया है, लेकिन जो जानकारी अभी तक सामने आया है उसके मुताबिक ये जो एयरक्राफ्ट है ये Airbus C two nine five aircraft मतलब सेवन टन पेलोड के एयरक्राफ्ट के और Airbus A400M मतलब थर्टी सेवन टन पेलोड के एयरक्राफ्ट के दरमियान का होगा। मतलब करीब करीब इसके पेलोड क्षमता 20 से 25 टन के आसपास हो सकता है, जबकि वहीं पे दूसरी तरफ इसके नामकरण को लेकर भी अब तक कोई जानकारी ऐसा नहीं आया है जिससे कि हम एग्जैक्टली ये कह सके कि इन एयरक्राफ्टों को किस नाम से पुकारा जाएगा। पर संभावित इन एयरक्राफ्टों का नाम A200M मतलब A400M के तर्ज पे a200m रखा जाए। अब दोस्तों इन एयरक्राफ्टों को लेकर और एक संभावना है तो इंडियन एयरफोर्स के टेंडर भी है। आप लोगों को पता ही होगा कि इंडियन एयरफोर्स के टेंडर में ना सी टू नाइन फाइव एयरक्राफ्टों को लेकर और ना ही ए फोर हंड्रेड एम एयरक्राफ्टों को लेकर Airbus कंपनी पार्टिसिपेट कर पा रहा है। पर अगर इस दशक से पहले Airbus कंपनी के द्वारा 20 से 25 टन पेलोड क्षमता वाला किसी एयरक्राफ्ट का डेवलपमेंट करना संभव हो पाता है तो ये Airbus के लिए इंडियन एयरफोर्स के टेंडर का दरवाजा भी खोल देगा। जबकि वहीं पे दोस्तों ऑलरेडी Airbus कंपनी के एयरक्राफ्टों का निर्माण भारत में हो रहा है, तो इसमें एक संभावना है तो ये भी है कि फ्यूचर एयरक्राफ्ट के सप्लाई चेन में भारत या भारत के कंपनियों को भी जोड़ा जाए। पर यहाँ पे संभावनाएं कम इसलिए भी नजर आ रहा है क्योंकि ये जो एयरक्राफ्ट है ये यूरोपियन यूनियन के देशों के जरूरतों को लिए और यूरोपियन डिफेंस फंड के अंतर्गत बनाया जा रहा है, तो मतलब यह है कि इसमें शायद बाहर के किसी देश के पार्टिसिपेट करने का संभावनाएं ना के बराबर हो। पर अगर इंडियन एयरफोर्स के टेंडर के साथ इसे जोड़ने का प्रयास किया जाता है और इसमें India को भी जोड़ने का प्रयास किया जाता है तो Airbus कंपनी के लिए करीब करीब 60 से 80 और एयरक्राफ्टों का ऑर्डर आसान हो जाएगा। पर दोस्तों मेरा मानना यह है कि शायद Airbus इसमें भारत को ज्वाइंट डेवलपमेंट में शामिल ना करे, लेकिन अगर एयरक्राफ्टों का निर्माण हो जाता है तो भारत के सामने एयरक्राफ्टों का ऑफर रखना कोई बड़ा बात नहीं होगा। पर जिस तरीके से Airbus कंपनी के द्वारा यूरोप के ही देशों की आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए एयरक्राफ्टों को बनाया जा रहा है, तो इसमें मेरा दूसरे संदेह ये भी है कि अगर इन एयरक्राफ्टों का ऑफर भारत के सामने रखा भी जाता है तब भी एयरक्राफ्टों के ऑफर के कई सारे जरूरतों को पूरा नहीं किया जा सकता है, क्योंकि भारत इन एयरक्राफ्टों के टेंडर के अंतर्गत असल में एयरक्राफ्टों को केवल भारत में बनाना नहीं चाहता है, बल्कि साथ ही साथ टेक्नोलॉजी ट्रांसफर भी चाहता है, जिससे कि आने वाले समय में भारत के खुद के एयरक्राफ्टों के डेवलपमेंट आसान हो जाए। पर यूरोपियन फंड के अंतर्गत बन रहा है तो इसमें Airbus के चाहने से शायद सब काम पूरा ना हो, क्योंकि Airbus के चाहना और उसके बाद अलग अलग देशों के इसमें सहमत होना जरूरी है और सभी देशों का सहमति के बिना Airbus भारत के साथ प्रोजेक्टों को आगे नहीं बढ़ा पाएगा। तो दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि Airbus के ये नया एयरक्राफ्ट कितना हद तक इंडियन एयरफोर्स के लिए हो सकता है, कमेंट करके अवश्य बताइए। दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे ही करते समाप्त, किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।